आपको पूरी सच्चाई दिखाएंगे कि आखिर इस कुवे को बनाने का यहां क्या मत्सत था और किसानों ने यह कुवा यहां पर आखिर क्यों बनाया है जमीन जल चुकी है आसमान बाकी है सूखे कुवे तेरा इम्तहान बाकी है वो जो खेतों की मेंडों पर उदास बैटे हैं उनका अब तक इमान बाकी है एबादल इस बार बरस जाना समय पर क्योंकि किसी की जमीन गिर्वी है नमस्कार मैं प्रिया तियागी और आप देख रहे हैं एमजे खबर और मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक नए आशो जिसका नाम है कहानी आंदॉलन की तो हम शुरू करते हैं आज की पहली कहानी यहां से, आप यहां साफ देख सकते हैं कि यहां पर एक कुवा है और यहां पर किसान अंदॉलन में हम लोग मौजूद हैं, गाजी पुर बॉर्डर पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यह कुवा बनाया गया है आपको पूरी सच्चाई दिखाएंगे कि आखिर इस कुवे को बनाने का यहां क्या मत्सत था और किसानों ने यह कुवा यहां पर आखिर क्यूं बनाया है क्या दर्शाना चाहते हैं किसान यहां पर इस कुवे को बनाकर आखिर आप देख सकते हैं कि पानी किस तरीके से बॉ पॉटल में कैद पानी है उसकी कीमत लग चुकी है यानि पानी की कीमत भी आज की तारीक में लग चुकी है मतलब पानी भी हमें बोतलों में पीना पड़ेगा और यह सिचुएशन आगे भी होने वाली है इस किसान आंदौलन यह जो हो रहा है तीन कृशी कानून की मांग को लेकर यहां पर जो किसान लगातार बैठे हुए है और उनकी मांग है कि यह तीनों किसान मौजूद हैं चाहे वो कोई भी हो हिंदू हो मुसलिम हो जाठ हो सिख हो यहां पर सभी तरीके के किसान मौजूद हैं छोटे किसान भी और बड़े किसा एक चीज आज आने वाली तारीक में बोतलों में या पैकिटों में कैद हो जाएगी ये इसका संकेत है जो किसान आंदौलन या किसान कर रहे हैं उनका साफ कहना है कि यदि ये तीनों कृशी कानून लागू हो जाते हैं तो इसी तरीके से हमें पैकिट में खाना पैक होकर मिल ना कि हम अपनी स्वतंतरता से पानी पी सकते हैं और खाना खा सकते हैं आप साफ देख सकते हैं यहां पर सारे किसान मौजूद हैं आप हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से यहां पर लोग लगे हुए हैं अपने काम करने में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहां पर सेवा भाव दिखाया जा रहा है और लोगों की लगातार सेवा इसलिए की जा रही है ताकि हमें खाना आगे पैकेट में ना मिले ताकि वैसी हमारी देश में इतनी ज्यादा भुकमरी है और अगर यह तीनों क्रिश्चि कानून लागु हो जाते हैं तो उनका साफ कहना है कि क पॉर्परेट भराने को इससे फायदा होगा आम जंता मजदूर को इससे कोई फायदा नहीं होने वाला है और यह आप सचाई देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से खाना बनाया जा रहा है लोगों की सेवा की जा रही है ताकि यह लड़ाई इनकी अकेले की नहीं है यह सिर्फ किसानों की नहीं है यह लड़ाई बच्चों की बुजर्ग की महिला की हर एक वर्ग के लोगों की लड़ाई है यह आप यहां देख सकते हैं कि किस तरीके से यह लोग सेवा भाव कर रहे हैं और यह लड़ाई सिर्फ अपने लिए नहीं लड़ रहे हैं उनका साफ कहन यह अब जन आंदॉलन बन चुका है ताकि सभी को फाइदा हो अगर इस किसान का सब लोग सपोर्ट करेंगे तो उनको बहुत ही फाइदा होगा और अगर यह तीनों कृशी कानून लागू हो जाते हैं तो उन्हें कोई फाइदा नहीं होगा जो गरीब है वो गरीब रहेंग कि किस तरीके से आंदॉलन की लडाई है और यह लडाई इनको जीतनी है और यह चाहते हैं कि यह संदेश दूर दूर तक पहुंचाया जाए धन्यवाद